जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर समास से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। ये अपना पार्ट दूसरा है, तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपके यहाँ तक पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये वीडियो। अगर आपने फर्स्ट पार्ट अभी तक नहीं देखा है तो वह भी देख लें। बहुत ही कम समय में यहाँ पर अपन जल्दी से पचास क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट करेंगे। तो आज का अपना यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है, लाभ हानि में कौन सा समास है? लाभ हानि में कौन सा समास है? आंसर है आपका यहाँ पर इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं, ना ही द्विगु, ना ही तत्पुरुष, ना ही बहुव्रीहि। अगला क्वेश्चन है, मनमाना में कौन सा समास है? तो जो मनमाना जो है शब्द है, इसमें जो समास है वह है कौन सा? अव्ययीभाव समास। विकल्प नंबर आपका एक यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि कष्टापन्य शब्द में कौन सा समास है? आंसर बनता है तो आप कमेंट में आंसर जरूर बताएं क्या होगा इसका सही आंसर। तो कष्टापन्य शब्द में कौन सा समास है? तो आपका सही आंसर है चौवन का विकल्प नंबर यहाँ पर बी यानी कि तत्पुरुष आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, चक्रपाणि दर्शनार्थ पद में मान्य समास है। तो इसमें कौन सा समास मान्य है इस पद में? चक्र पाणि दर्शनार्थ में। तो आपके लिए यहाँ पर पचपन का सही आंसर आपका क्या होगा? बहुव्रीहि। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर क्या है राइट आंसर? आपका डी यहाँ पर राइट आंसर है। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन है, अनायास में समास कौन सा है? अनायास में बताना है आपके लिए अनायास में कौन सा समास है। तो आपका सही आंसर यहाँ पर छप्पन का विकल्प नंबर बी यहाँ पर सही आंसर है। बी जिन्होंने बताया उनका सही आंसर है। एक बार सभी लोग वीडियो को लाइक अवश्य कर लें जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि जब दो शब्द समास बनाकर तीसरे शब्द का विशेषण बन जाए तो उसे कहते हैं, तो उसे क्या कहते हैं? जब दो शब्द समास बनाकर तीसरे शब्द का विशेषण बन जाए तो उसे क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं, क्या कहते हैं? इसको कहते हैं बहुव्रीहि। बहुव्रीहि आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्या है कि राजमहल में कौन सा समास है? राजमहल में समास बताना है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर अंठावन का राइट आंसर आपका यहाँ पर जो है वह है आपका विकल्प नंबर एक यानी कि तत्पुरुष। तत्पुरुष आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, कृष्णार्जुन में कौन सा समास है? तो कृष्णा अर्जुन बहुत ही सरल क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर उनसठ का राइट आंसर बताना है। उनसठ का राइट आंसर क्या होगा? तो विकल्प नंबर आपका बी यहाँ पर सही आंसर है यानी कि द्वंद्व समास है। कृष्णार्जुन में कौन सा समास है? द्वंद्व समास है। अगला क्वेश्चन क्या है, सपरिवार में कौन सा समास है? सपरिवार में समास बताना है तो क्वेश्चन नंबर साठ का राइट आंसर बताना है। तो साठ का सही आंसर है सपरिवार में कौन सा समास है? तो बहुव्रीहि समास आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, कपीश्वर में कौन सा समास है? क्वेश्चन नंबर है इकसठ और इकसठ का सही आंसर आपका यहाँ पर जो है वह आपके लिए बताना है। कपीश्वर में कौन सा समास है? तो इकसठ में विकल्प नंबर एक यानी कि बहुव्रीहि आपका यहाँ पर सही आंसर है।
अगला क्वेश्चन क्या पूछा है, गुण दोष में कौन सा समास है? तो बासठ का सही आंसर आपके लिए बताना है। गुण दोष में कौन सा समास है? तो बासठ का आपका सही आंसर क्या होगा? कर्मधारय, दिगु, द्वंद्व या अव्ययीभाव। तो द्वंद्व आपका यहाँ पर सही आंसर है, द्वंद्व राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है? तो देखिए सिर फिरा में कौन सा समास है? क्वेश्चन नंबर तिरसठ का सही आंसर बताना है। तो तिरसठ का सही आंसर बताइए, सिर फिरा में कौन सा समास है? तो आपका तिरसठ का राइट आंसर है विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर है, यानी कि बहुब्रीहि आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, पंचमाक्षर, पंचमाक्षर में कौन सा समास है? तो द्विगु समास है, कर्मधारा है, द्वंद्व है या बहुब्रीहि है। तो ये आपके चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर चौंसठ का सही आंसर बताना है। तो चौंसठ का द्विगु आपका सही आंसर है, द्विगु राइट आंसर है, बिल्कुल सही। श्रम साध्य में कौन सा समास है? श्रम साध्य में समास बताना है। तत्पुरुष है, द्विगु है, बहुब्रीहि है, द्वंद्व है। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है पैंसठ का राइट आंसर है तत्पुरुष, यानी कि विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर एक राइट आंसर आपका यहाँ पर है। अगला क्वेश्चन क्या है, कठफोड़वा में कौन सा समास है? द्वंद्व समास है, कर्मधारा है, तत्पुरुष है या द्विगु है। तो बताइए क्या है क्वेश्चन नंबर छियासठ का सही आंसर। छियासठ का सही आंसर बताना है। छियासठ का सही आंसर है आपका तत्पुरुष। क्या सही आंसर? तत्पुरुष आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्या है, महाभिनिष्क्रमण में कौन सा समास है? क्वेश्चन नंबर सड़सठ का सही आंसर बताइए। सड़सठ का राइट आंसर बताना है। महाभिनिष्क्रमण शब्द में कौन सा समास है? तो सड़सठ का राइट आंसर है विकल्प नंबर एक, यानी कि कर्मधारय। कर्मधारय आपका यहाँ पर बिल्कुल सही, कर्मधारय राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, सुरवृंद में कौन सा समास है? सुरवृंद में कौन सा समास है? ये क्वेश्चन आपकी पूछे गए हैं किसी न किसी एग्जाम में, बहुत ही महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन है आपके। तो सुरवृंद में कौन सा समास है? तो आपका अड़सठ का राइट आंसर है विकल्प नंबर एक राइट आंसर है, यानी कि तत्पुरुष आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया, तत्पुरुष समास है विकल्प नंबर एक जिन्होंने बताया उनका सही आंसर यहाँ पर है। अगला क्वेश्चन है क्या है, अगला क्वेश्चन है कि शैल तनया में कौन सा समास है? तो बताइए यहाँ पर क्या होगा राइट आंसर। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर उनहत्तर, और उनहत्तर का सही आंसर है आपका यहाँ पर क्या है राइट आंसर, तत्पुरुष समास, विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन, मंत्रिपरिषद में कौन सा समास है? मंत्रिपरिषद, मंत्रिपरिषद में तत्पुरुष है, द्विगु है, द्वंद्व है या कर्मधारय है। तो कौन सा है मंत्रिपरिषद में समास बताना है। तो सत्तर का राइट आंसर आपका विकल्प नंबर एक, यानी कि तत्पुरुष आपका सही आंसर है, तत्पुरुष आपका राइट आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है नील लोहित, नील लोहित में कौन सा समास है? क्वेश्चन नंबर 71 का राइट आंसर बताना है। तो 71 का राइट आंसर है आपका कर्मधारा, यानी कि विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। कर्मधारा राइट आंसर है। ऋषि कन्या में कौन सा समास है? ऋषि कन्या में आपके लिए समास बताना है। तत्पुरुष है, द्वंद्व है, द्विगु है, बहुव्रीहि है, ये आपके चार विकल्प दिए गए हैं। तो क्वेश्चन नंबर 72 का राइट आंसर बताना है। 72 का राइट आंसर है विकल्प नंबर एक, यानी कि तत्पुरुष आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, हृष्ट पुष्ट में कौन सा समास है? बहुत ही सरल क्वेश्चन है। हृष्ट पुष्ट, हृष्ट पुष्ट में कौन सा समास है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है क्वेश्चन नंबर तिहत्तर का विकल्प नंबर सी, यानी कि द्वंद्व समास है। द्वंद्व समास आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, गुरु भाई में कौन सा सब समास है? तो गुरु भाई में यहाँ पर समास बताना है। तो 74 का यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वह आपका यहाँ पर क्या होगा? सी दिया है यहाँ पर राइट आंसर कि सी होगा राइट आंसर। गुरु भाई में सी यानी कि आपका तत्पुरुष राइट आंसर यहाँ पर होगा। अगला क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा द्विगु समास है? द्विगु समास कौन सा है? त्रिलोक है, ज्ञान सागर है, पंचांग है या कपड़े लत्ते हैं? देखिए द्विगु पूछा है आपसे, द्विगु में आपका हो जाएगा पचहत्तर का विकल्प नंबर यहाँ पर एक, यानी कि त्रिलोक। त्रिलोक आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा है, प्रथम पद संख्यावाची और दूसरा पद संज्ञा हो तब कौन सा समास है? देखिए प्रथम पद संख्यावाची है और दूसरा पद संज्ञा हो तो तब यहाँ पर जो समास होता है वह होता है कौन सा समास है? आपका द्विगु समास होता है। यहाँ पर द्विगु समास यानी कि विकल्प नंबर सी राइट आंसर आपका यहाँ पर। द्विगु समास का उदाहरण बता दीजिए एक, तो अनु-, अन्वय या दिन रात, त्रिभुवन या चतुरानन। तो यहाँ पर आपका जो द्विगु समास का एक उदाहरण है वह सतहत्तर का आपका डी होगा यहाँ पर सही आंसर त्रिभुवन। त्रिभुवन आपका यहाँ पर सही आंसर है। निम्नांकित में से कौन सा पद अव्ययीभाव समास है? वह बताइए कौन सा है यहाँ पर अव्ययीभाव समास। क्वेश्चन नंबर 78 का राइट आंसर यहाँ पर बताना है। 78 का राइट आंसर होगा प्रतिदिन, यानी कि विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। सी राइट आंसर प्रतिदिन में अव्ययीभाव समास। अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पूछा गया है सेवेंटी नाइन वा क्वेश्चन यहाँ पर क्या पूछा गया है, देखिए जिस समास में उत्तर पर, जिस समास में उत्तर पद प्रधान होने के साथ ही साथ पूर्व पद तथा उत्तर पद में विशेषण विशेष्य का संबंध भी होता है उसे कौन सा समास कहते हैं? तो इसको कौन सा समास कहते हैं? जिस समास में उत्तर पद प्रधान होने के साथ ही साथ पूर्व पद तथा उत्तर पद में विशेषण विशेष्य का संबंध भी होता है उसे कौन सा समास कहते हैं? सेवेंटी नाइन का राइट आंसर है कर्मधारा, विकल्प नंबर बी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, चतुर्भुज में कौन सा समास है? चतुर्भुज में समास बताना है तो आपका 80 का राइट आंसर होगा बहुव्रीहि। कौन सा समास है? बहुव्रीहि आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर बी राइट आंसर है। गगनचुंबी में कौन सा समास है? 81 का राइट आंसर।
81 का राइट आंसर बताइए, गगनचुंबी में कौन सा समास है? तो आपका राइट आंसर है तत्पुरुष समास, विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है त्रिफला में कौन सा समास है? त्रिफला में आपके लिए 82 का राइट आंसर बताना है। त्रिफला में अव्ययीभाव समास, द्विगु समास, द्वंद्व समास या कर्मधारय समास है। तो आपका यहाँ पर 82 का राइट आंसर होगा आपका यहाँ पर 82 का द्विगु समास होगा, बिल्कुल सही। द्विगु समास जिन्होंने बताया उनका सही आंसर है द्विगु समास होगा त्रिफला में। अगला क्वेश्चन क्या है? तन मन धन में कौन सा समास है? बहुत ही सरल क्वेश्चन है, सभी के लिए पता होगा। तन मन धन में कौन सा समास है? तो बताइए क्वेश्चन नंबर 83 का सही आंसर बताना है। तो 83 का राइट आंसर आपका यहाँ पर जो राइट आंसर है वह है विकल्प नंबर डी राइट आंसर है, यानी कि द्वंद्व समास है। तन मन धन में कौन सा समास है? द्वंद्व समास। अगला क्वेश्चन, पाप पुण्य में कौन सा समास है? पाप पुण्य, पाप पुण्य में कौन सा समास है? द्विगु समास है, तत्पुरुष, द्वंद्व या कर्मधारय। तो क्वेश्चन नंबर चौरासी का जो आपका सही आंसर है वह आपका यहाँ पर क्या है? द्वंद्व समास। द्वंद्व समास पाप पुण्य में कौन सा समास है? द्वंद्व समास है। अगला क्वेश्चन क्या है? नवग्रह में कौन सा समास है? नवग्रह में बहुत ही सरल क्वेश्चन है। नवग्रह द्विगु, द्वंद्व, कर्मधारय या तत्पुरुष, ये आपके चार विकल्प दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर पचासी का सही आंसर बताना है। तो नवग्रह में कौन सा समास है? तो आपका पचासी का राइट आंसर है द्विगु समास, विकल्प नंबर एक राइट आंसर है। विद्यार्थी में कौन सा समास है? विद्यार्थी में कौन सा समास है? तत्पुरुष है, बहुव्रीहि है या कर्मधारा है या द्विगु है? ये आपके चार विकल्प दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर है एट्टी सिक्स, एट्टी सिक्स का सही आंसर है विकल्प नंबर आपका यहाँ पर एक राइट आंसर है, यानी कि तत्पुरुष आपका यहाँ पर सही आंसर है। तत्पुरुष समास है किसमें? विद्यार्थी में, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पर देख लेते हैं, ये रहा आपका अगला क्वेश्चन। देखिए कन्यादान में कौन सा समास है, ये आपके लिए बताना है। कन्यादान में समास बताइए, यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। कन्यादान में समास है तो सेवेंटी एट, से, सॉरी, एट्टी सेवन का सही आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर बी, यानी कि तत्पुरुष आपका सही आंसर है, तत्पुरुष राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 88 है अपने यहाँ पर कि देखिए विशेषण और विशेष्य के योग से कौन सा समास बनता है? तो बताइए कौन सा समास बनता है, यहाँ पर बताना है। विशेषण विशेष्य की योग से कौन सा समास बनता है? तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है अट्ठासी का, वह है आपका विकल्प नंबर सी, यानी कि कर्मधारय। कर्मधारय आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, कर्मधारय आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है नीलकंठ में कौन सा समास है? नीलकंठ बहुव्रीहि, बहुव्रीहि या कर्मधारय, तत्पुरुष या द्विगु। तो 89 का सही आंसर आपका जो यहाँ पर है वह है आपका 89 का कर्मधारय। नीलकंठ में कौन सा समास है? कर्मधारय आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है जिस समास के दोनों पद अप्रधान होते हैं वहां पर कौन सा समास होता है? देखिए अप्रधान बताना है, अप्रधान पद हैं दोनों, तो वहां पर कौन सा समास है? तो आपका राइट आंसर यहाँ पर होगा द्वंद्व, द्विगु, तत्पुरुष, बहुव्रीहि। तो नब्बे का राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर डी यानी कि बहुब्रीहि आपका यहाँ पर सही आंसर है। देवासुर में कौन सा समास है? देवासुर में, देवासुर, तो देवासुर में आपका द्वंद्व आपका राइट आंसर होगा, बिल्कुल सही, द्वंद्व समास आपका यहाँ पर राइट आंसर है। देवासुर में कौन सा समास है? द्वंद्व समास है। अगला क्वेश्चन है एट्टी टू, सॉरी नाइन्टी टू, बानवे क्वेश्चन यहाँ पर देशांतर में कौन सा समास है? बहुब्रीहि या द्विगु, तत्पुरुष या कर्मधारय। तो 92 का राइट आंसर आपका यहाँ पर होगा विकल्प नंबर सी यानी कि तत्पुरुष आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, तत्पुरुष आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है दीनानाथ में कौन सा समास है? 93 का राइट आंसर बताना है। दीनानाथ में कौन सा समास है? तो बताइए, कर्मधारा है, बहुव्रीहि है, द्वंद्व है, द्विगु है। तो 93 का राइट आंसर बताना है। तो दीनानाथ में जो समास है वह कर्मधारा है। कौन सा है? कर्मधारा है आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है? तो देखिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित में से एक शब्द में द्विगु समास है, उस शब्द का यहाँ पर चयन कीजिए। तो आजीवन, सप्ताह, भूदान या पुरुष से है। तो यहाँ पर द्विगु समास कौन से शब्द में है? तो चौरानवे का सही आंसर सी होगा सप्ताह में। सप्ताह, सप्ताह में कौन सा समास है? द्विगु समास है। अगला क्वेश्चन ये रहा, क्या रहा? किस समास के दोनों शब्दों के समान समानाधिकरण होने पर कर्मधारय समास होता है? तो बताइए। क्वेश्चन नंबर पंचानबे है, पंचानबे का राइट आंसर है तत्पुरुष, विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर होगा तत्पुरुष। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन है, देखिए किसमें सही सामाजिक पद है? किसमें सही सामाजिक पद है? क्वेश्चन नंबर छियानबे का सही आंसर बताना है यहाँ पर। तो छियानबे का राइट आंसर है दिवारात्रि। दिवारात्रि आपका विकल्प नंबर बी यहाँ पर सही आंसर है। दिवारात्रि आपका राइट आंसर बिल्कुल सही। समास की अधिकता ओछ कहलाती है। समास की अधिकता ओछ कहलाती है, ये कथन किसका है? ये कथन आपके लिए बताना है। तो 97 का सही आंसर क्या होगा यहाँ पर? 97 का वामन, वामन का ये कथन है, किसका है? वामन का है। विकल्प नंबर बी राइट आंसर है। समास का शाब्दिक अर्थ है, समास का शाब्दिक अर्थ क्या है यहाँ पर आपके लिए बताना है, संक्षिप्त, विग्रह या विस्तृत या विच्छेद। समास का शाब्दिक अर्थ क्या होगा? तो आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर एक, यानी कि समास का संक्षिप्त आपका यहाँ पर विकल्प नंबर एक यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। जिन्होंने विकल्प नंबर एक बताया है उनका सही आंसर है। तो इस प्रकार अपने यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन, ये जो अपना समास से संबंधित जो टॉपिक था वह आपका यहाँ पर कंप्लीट हुआ। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट में आपके लिए जरूर बताना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। और आगे की वीडियो में यहाँ पर क्या पढ़ेंगे तो अगला अपना समास का यहाँ पर समास संधि और भाषा बोली से संबंधित तीन टॉपिक अपने कवर हुए। अब आगे पढ़ेंगे यहाँ पर कारक, क्या पढ़ेंगे? कारक और कारक वचन और लिंग, कारक वचन और लिंग से संबंधित अगला टॉपिक है अपना। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखा है आपने तो वीडियो को सभी लोग लाइक अवश्य कर लें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।